तो अभी हम जाते हैं किचेन में बटर ड़ेगा हाफ केजी इसमें यह इस्पेशली जो है साओधी अरेबिया से यहां पर मंगाया गया है यहां पर चिकन लेगपीस रेडी हो चुका है हमारा मंदी जूसी ग्रेवी अल्मोस्ट रेडी हो चुकी है जमनी से इंपोर्ट होकर यह वन एंड ओनली इस रेश्टोरेंट में आई है अभी हमारी फीच यहां पर हो चुकी है बिल्कुल रेडी और यह भी मैं ले रहा हूं इसका फर्स्ट बाइट है लो एब्रीवन दिस आमेर विन सहीद और वेलकम तो माई फूट व्लागिंग चैनल दी फूटिट और आ आज मैं आपको बताऊंगा यहां पर मंदी बंती कैसा है और उसका टेस्ट एंड रिव्यू तो अभी हम अंदर जाते हैं और देखते हैं जमानी स्पेशल थाला बंता कैसा है तो आई यह व्लॉग करते हैं स्टार्ट और एंड तक इस वीडियो को देखिए लेट्स गो तो अभी हम जाते हैं किचेन में और हम देखते हैं कि यह अरेबियन मंदी बंती कैसे हैं तो आई यह अभी यहां पर कट हो रही है ओनियन चूला हो चुका है रेडी और इस पर आ गया है 14 टू 16 केजिस का बगोना यह दल रहा है ऑईल वन लीटर के उपर है यह बटर डलेगा हाफ केजीस में पुरा बटर अच्छे से मेल्ट हो जाए तब तक हम इसको मिक्स करेंगे यहां पर देन उसके बाद यह जाए गई आनियन बे लीप्स जिंजर गार्लिक पेस्ट टमाटे का पेस्ट ग्रीन चिल्ली पेस्ट अ अभी इसमें डलेगा ड्राइब ब्लैक लेमन होल गार्लिक बड़ी वाली हरी मिल्ची और इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे और यह जो ड्राइब लेमन है यहां पर उसके बारे में मैं आपको थोड़ा सा बताता हूं यह इस्पेशल जो है साओधी अरेबिया से यहां पर मंगाया गया है कि यहां पर भी मिलते हैं बट उतने टेस्टी एंड उतनी क्वालिटी वाले यहां पर नहीं मिलते तो यह ए इसमें डल रहा है नॉर्मल वाटर मटन वाटर इसको हम इसी लिए डाल रहे हैं इसमें ताकि मंदी का टेस्ट अच्छा हो सकते तो अभी हम अच्छे से इसको 5-10 मिनट जो है मिक्स करेंगे क्योरा का वाटर फ्लेवर के लिए यह काम करेगा मंदी राइस भी आड़ हो मिन पर इकश वाटर करेंगे तामाटो एक कि यहां पर अभी हमारा है रैस हो रहा है और यह इसमें डल रहा है टोमाटो के पीछेज और अभी यह होगा अत म मूं मरतु के क्वर करेंगे और इसको आप आक ताले है यह मतन भी आ चुका है फ्रेश यह जेजर आन गार्लिक प ग्रीन चिली पेश्ट, तर्मरिक पाउडर, धनिया पाउडर, मटन मसाला, हरी मिर्च, स्किनलेस गारलिक, पत्थर के फूल, मोटा नमक, ऑईल, भी इसको अच्छे से मैरिनेट करेंगे, इसको मिक्स करेंगे यहाँ पर, तो यहाँ पर मटन हो चुका है मिक्स, और अभी हम डालेंगे स्टीम मशीन में और यह होगा थोड़ी देर में रेडी, देखते हैं के मटन जूसी मंदी का ग्रेवी कैसा बनता है, पहले इसमें डाला गया है ओईल, फिर इसमें डाली गई है प्यास, जिंजर गारलिक पेस्ट, ओईल, टोमाटो पेस्ट, ग्रीन चिली पेस् इंग्रीडियन्स डलेंगे मंदी जूसी ग्रेवी में, आठ से दस मिनट इसको यहां पर पकाया जाता है, डल रहा है यहां पर ग्रीन चिली सॉस, वेस्टर सॉस, अभी इसमें डलेगा तबासको सॉस, ताके ग्रेवी जूसी मंदी को हम और लजीज और टेस्टी एंड और डिलीशियस इसको हम बना सके, चिकन स्टॉक के पीसे तो यह चिकन स्टॉक जो है अरेवियन स्पाइसे से जो की और लज़दार इस जूसी मंदी को बनाएगा, भी डल रहा है सॉल्ट, नमक, हनिया पाउडर, जीरा पाउडर, टामरिक पाउडर, अच्छे से मिक्स करेंग मंदी जूसी ग्रेवी, अल्मोश रेडी हो चुकी है, और इसमें अभी डल रहा है चिकन मसाला, स्कीनलेस लाइसन यहाँ पर इसमें डलेगा, यह स्मेल भी बहुत हमीजिंग आ रही है यहाँ पर, हरी मिर्ची भी यहाँ पर एड हो चुकी है, और इसको अच्छे से अभी इसमें हम चिकन यहाँ पर रख सकते हैं, मटन भी हम इसमें रख सकते हैं, और हम इसमें राइस भी डाल सकते हैं, जर्मनी से इंपोर्ट होकर यह मशीन रेश्टारेंट में आई हुई है, 15 मिनिट के बाद फाइनली हमारा मंदी राइस जो है रेडी हो चुका यहाँ पर, अभी हमारी मंदी जूसी ग्रेवी, अभी इस ग्रेवी में मटन मिक्स किया जा रहा है, ग्रेवी को जो है इस पर अच्छे से यहां पर डाला जा रहा है, बहुत अच्छी इसकी महक आ रही है, अभी हम देखते हैं कि ड्राइ आइटम्स को कैसे फ्राइ करते हैं, तो अभी इ सब जाएगा इस्पेशल थाले में यह सब आइटम को जो है हम सजाएंगे और उसको हम खाएंगे और उसका रीवियो आपको बताएंगे तो फाइनल्ली हम आचुके हैं डाइनिंग सेक्शन में यहां पर जमानी स्पेशल थाला भी रेडी है तो अभी मैं इसको टेस्ट करता हूं और आपको बताता हूं इसका रीवियू और यह भी मैं ले रहा हूं इसका फर्स्ट बाइट ड्राइ ब्लैक लेमन का फ्लेवर इसमें अलग से यहां पर आ रहा है जो कि इस मंदी को और भी लजीज बना रहा है ठीकेन भी यहां पर दला हूआ है प्रिस्पी है चिकेन और क्रंची भी है बहुत ही टेस्टी है मंदी यहां पर बन चुकी है जूसी मतन और यह बतर भी यहां पर है तो बहुत ही डिलीचेज यह मंदी है जूसी मतन का पीज बतर का पीज जूसी चिकेन भी यहां पर अवेलेबल है और ड्राइ मतन और यही के बाजू में फिश और यह बतर का पीज और यह है चिकेन का पीज जो की अल्मोस्ट एंड हो चुका है तो ये था मेरा आज का व्लॉग स्पेशल मंदी का अगर आप लोग भी वीडियो अच्छा दीगा तो इसको लाइक करिए, कॉमेंट करिए और शेर करिए सभी फूद लवर्स के साथ और जहां तक रेटिंग की बात है तो रेटिंग इसकी है मेरे साब से ये तो होपुली मिलते हैं जल्दी नेक्स वीडियो में बहुत जल्द कुछ नई डिस के साथ, कुछ नए फुट के साथ तिल देन रखिए दुआओं में में को याद मिलते हैं, बबाई